Hello guys, welcome back to Mahi fitness vlog. I hope आप लोग सभी अच्छे हो। गाइस मैं बहुत अच्छी हूँ। स्वागत है आप लोग का एक नए ब्लॉग में। आज का ब्लॉग बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए, एससीएल से रिलेटेड है ब्लॉग। तो गाइस जो लोग नए हो चैनल पे प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। और उससे पहले गाइस मैं आज ऑफिस गई थी, फ्राइडे है तो कल मेरा वीक ऑफ है, बहुत थक गई थी। उसके बाद मैं गई जिम, किया मैंने वर्कआउट। कल करूँगी मैं लेग का वर्कआउट, तो लेग का वर्कआउट का सोचती हूँ मैं वीडियो बनाने का, बट देखती हूँ। और गाइस जो सबसे इम्पॉर्टेंट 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 है मेरी लाइफ का, वो मैं कल आप लोगों के साथ कुछ डिस्कशन करूँगी, कुछ चीज़ें शेयर करूँगी जो मैंने अभी तक नहीं किया है। एक साल से मैं यूट्यूब चला रही हूँ और एक साल हो गया है। एक साल में मैं आपको सिर्फ पता है कि मैं क्या करती हूँ, कहाँ से हूँ, पेरेंट्स कौन है वगैरह वगैरह। बट मैं सोच रही हूँ जब मैं हर चीज़ बता रखी हूँ तो मैं अपना स्ट्रगल पार्ट भी आप लोग के साथ शेयर करूँ। आप लोग को वो भी जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आ, हर चीज़ इतनी ईजिली नहीं मिलता है। तो गाइज़ वो चीज़ कल मैं डिस्कशन करूँगी, मीन्स कल ब्लॉग शूट करूँगी। कल मेरे लिए बहुत बड़ा डे रहेगा और देखते हैं कैसे क्या बताती हूँ, क्या चीज़ें शेयर करती हूँ। मैं देखो किसी पे कोई ब्लेम नहीं लगाऊंगी, किसी के बारे में कुछ नहीं बोलूँगी, सिर्फ मैं अपने बारे में डिस्कशन करूँगी और अपनी फैमिली के बारे में, जो जिसको मैं इंपॉर्टेंट लाइफ में रखती हूँ ओनली उसी के बारे में डिस्कशन करूँगी। क्योंकि देखो आप किसी के बारे में कुछ भी बोलोगे ना तो वो चीज़ें निगेटिव इम्पैक्ट पड़ती है। मीन्स वो जो, जो सामने वाला बंदा, वो बंदा बंदी जो भी हो, फैमिली जो भी पार्ट ऑफ मेंबर, वो गलत सोचते हो। मैं उनके बारे में कुछ भी नहीं बोलूँगी, मैं सिर्फ अपनी डिस्कशन करूँगी। और गाइज सबसे पहली बात, thank you thank you so much, आप लोगों ने मेरा सेवन के कर दिया, तो जल्दी जल्दी टेन के करो ताकि मेरे भी यूट्यूब चैनल पे टेन के आए, के बन के आए, फिर फिर के के बाद क्या आता है, मिलियन आए। तो गाइज मुझे वहाँ तक अपनी जर्नी बहुत आगे लेके जाना है। I know कि मेरा जर्नी बहुत स्लो है अभी, स्लो मीन्स स्लो तो नहीं मैं कह सकती, मतलब बहुत अभी मैं बहुत कुछ करना है, बहुत मेहनत करनी है, बहुत स्ट्रगल है यूट्यूब पे, इतना ईजिली नहीं हो पाता है कुछ भी। क्योंकि देखो मैं यूट्यूब पे, यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आई हूँ क्योंकि मुझे कुछ चीज़ें पता है या फिर कुछ चीज़ें मैं ऐसा जानती हूँ जो कि मुझे बेस्ट लगा, जॉब से बेटर, हर चीज़ से बेटर। देखो आपको मेहनत हर फील्ड में, चाहे वो प्राइवेट हो, गवर्नमेंट हो, यूट्यूब हो, रील्स बनाना हो। हम कहते हैं ना ये इसको काम नहीं है कुछ, ये बैठ के रील्स बनाते रहता है बनाते, बट आप एक दिन वो ट्राई करके देखना, आपसे नहीं होगा। क्योंकि क्या होता है ना उसमें बहुत मेहनत, एक्सप्रेशन, हर चीज़ करना होता है। जैसे मुझे डांस नहीं आता, मैं थोड़ा बहुत कर लेती हूँ। और आप कोई भी चीज़ कहते हैं इम्पॉसिबल नहीं है, सब पॉसिबल है, बट हम वो चीज़ कर नहीं पाते हम क्योंकि टाइम नहीं दे पाते। आप चीज़ों को टाइम दोगे ना तो हो जाएगा। जब मैं पहले यूट्यूब स्टार्ट की थी, मैं सोचती थी मुझे कौन देखेगा, मैं किस पे ब्लॉग शूट करूँगी। I know मेरे पास वन प्लस पॉइंट है, एक जॉब है, दूसरा मेरे पास है जिम।
जो मैं अपना जिम काफ़ी इंटरेस्ट से करती हूँ, बहुत मेहनत से करती हूँ और जिम में, जिम करने से बहुत सारी चीज़ें चेंज होती है, मेंटलिटी, आपका जो मेंटल हेल्थ है प्लस स्ट्रेंथ है, बहुत सारी चीज़ें चेंज होती है और मैंने वो चीज़ फील किया है। तो जब मैं जिम करके यहाँ तक पहुँच सकती हूँ तो गाइज़ यूट्यूब क्या है, यूट्यूब पे भी कुछ भी, यूट्यूब पे भी नॉर्मल इंसान ही यहाँ तक पहुँचे हैं। आप जनरली देखोगे गाँव से लोग बहुत आगे तक जाते हैं, तो हम भी मेहनत करेंगे और ख़ुद पे यकीन रखेंगे। जब तक खुद पे ही नहीं यकीन होगा आप कुछ नहीं अचीव करोगे किसी भी फील्ड में। जब एक डॉक्टर की प्रिपरेशन करते हैं तो आप नोटिस करना, कोई भी डॉक्टर वन ईयर प्रिपरेशन करके नहीं बनता है। एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, छः साल, सात साल, वो बंदा बंदी सात साल, आठ साल एक्सपीरियंस अपना करते रहते हैं, करते रहते हैं, तब जाके आगे बढ़ती है। तो गाइज़ ये तो मेरी अभी वन ईयर ही जर्नी है यूट्यूब पे। I know कि वन ईयर में यहाँ तक पहुँची, मुझे कोई भी किसी का ऐसा सपोर्ट नहीं है कि मेरा कोई भी वीडियो वायरल गया। हाँ, एक वीडियो मेरा वायरल गया है, वायरल नहीं कह सकते उसको, बट सबसे ज़्यादा व्यू आया है शॉर्ट्स का, वो है टू पॉइंट फाइव लाख। तो वो मेरे लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है और मैं सोचूंगी ऐसे ही आगे जाए, ताकि मैं बहुत कुछ करना चाहती हूँ वो चीज़ मैं जल्दी कर पाऊँ। जब मेरा चैनल ग्रो कर जाएगा, एक अच्छे मुकाम पे पहुँचेगा, तो मेरे घर में जितने लोग हैं मैं सबको बोलूँगी ये चीज़ करो, वो लोग वो लोग करेंगे। जब देखते ना कि सामने वाला पॉजिटिव इम्पैक्ट कर रहा है, ये पॉजिटिव केस में जा रहा है, तो लोग ऑटोमेटिक ये कर लेते हैं। जब आप देखोगे चाहे उसको तो रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, बहुत लोग मेरे बारे में बोलते हैं इतने साल से मेहनत करे क्या है, इसके तो व्यू नहीं आते वगैरह वगैरह, बट उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मैं खुद पे बिलीव रखती हूँ और खुद पे मेहनत करती हूँ, तो वो मुझे पता है कि एक ना एक दिन होगा। और गाइज़ ये आप लोग के सपोर्ट की वजह से ही होगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके फटाफट फॉलो कर लो, यहाँ भी फॉलो करो, हर जगह सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो और बेल आइकन ज़रूर दबाना, क्योंकि गाइज़ कल का जो ब्लॉग है बहुत इम्पॉर्टेंट है। सो मैं बहुत बड़ा चीज़ सच मेरे पार्ट ऑफ लाइफ का रिवील करने जा रही हूँ, तो वो मैं बहुत हिम्मत जुटाई हूँ और मैं बहुत कॉन्फिडेंस लेके आई हूँ कि मैं ये चीज़ रख पाऊँ। क्योंकि अगर आप देखो, मैंने यहाँ पे दो चीज़ सोचे, मैं इसके बाद आपको ब्लॉग बताऊँगी ऐसे ऐसे, तो गाइज़ प्लीज़ वो मत करना, गाइज़ प्लीज़ स्किप मत करना, क्योंकि ये थोड़ा सा ब्लॉग लेंथी हो जाएगा, तो प्लीज़ देखना। देखो मैं दो चीज़ सोची, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। अगर मैं अभी आप लोग के साथ ट्रुथ नहीं शेयर करती हूँ, मीन्स मैं अपना सच नहीं बताती हूँ, आने वाले टाइम में बताऊँगी, मीन्स मान लो मेरा ग्रो कर गया और चैनल और अच्छे खासे, तो उस टाइम क्या होगा ना, उस टाइम मुझे यही बोल के लोग बोलेंगे अच्छा इसको व्यू आने लगे तो अब ये सिंपैथी गेन करने के लिए सच बताई। तो मैं सोचती हूँ मैं अपनी जर्नी स्टार्टिंग से ही एक सच के दायरे पे लेके जाऊँ, और मुझे लाइफ में कुछ भी नहीं चाहिए, किसी का कोई ऐसा नहीं है। देखो आप जनरली देखोगे जितने भी यूट्यूबर हैं वो हर एक कोई ना कोई यूट्यूबर से सपोर्ट में है। जहाँ जिम करते हो वहाँ बहुत यूट्यूबर आते हैं, बहुत। मैं चाहूँ तो उनको बोल सकती हूँ, मैं सपोर्ट मांग सकती हूँ, लेकिन नहीं, मुझे खुद से करना है और मुझे यकीन है मैं कर लूँगी।
तो अब पॉजिटिव में सोच रही हूँ कि मैं अभी बताऊँगी तो आप लोग मेरे वीडियो को और समझोगे, जानोगे, ताकि आप ये चीज़ रिलेट कर पाओगे कि ये लड़की इतना स्ट्रगल करके यहाँ तक पहुँच सकती है तो हम भी कर सकते हैं। बस इसीलिए मैं आपको ये चीज़ बताना चाहती हूँ। बहुत लोग मेरे फैमिली में भी ऐसे मेंबर हैं जो हमेशा नेगेटिव सोचते हैं और हमें देखना नहीं चाहते हैं। वो मुँह पे तो बहुत अच्छी अच्छी बातें करेंगे बट पीठ पीठ पीछे बहुत ऐसे बोलते हैं। तो मैं उनको भी एक छोटा सा, मैं छोटी हूँ बट मैं छोटा सा एक रिस्पॉन्स देना चाहूँगी। लाइफ में कुछ भी नहीं है, लाइफ में सिर्फ आपको, आप हो, आज हो, कल चले जाओगे, बट अच्छा काम करो, अच्छा सोचो, अच्छा बोलो, ताकि आप आगे आपका नाम हो। नाम मीन्स मैं ये नहीं कह रही हूँ आप पैसे से नाम कमाओ, इससे नाम कमाओ, इज्जत से नाम कमाओ, रिस्पेक्ट से नाम कमाओ। तो मैं उनको भी थोड़ा जवाब देना चाहूँगी। बट मैं ये चीज़ गाइज़, मुझे देखो बहुत कुछ लाइफ में अचीव करना है। मैं अपने आप पे यकीन रखती हूँ कि नेक्स्ट ईयर 2025 में मेरा चैनल एक हाई लेवल पे रहेगा। जब आप खुद से चैलेंज लेते हो, मैं सुबह उठती हूँ, शाम उठती हूँ, सिर्फ यही सोचती हूँ मैं मुझे यूट्यूब पे कैसे ग्रो करना है। जब आप एक चीज़ के पीछे लग जाते हो ना, तो कायनात भी तो उसको सपोर्ट कर ही देती है। तो चलिए गाइस, ये था मेरा ये वीडियोस। तो कल का वीडियोस बहुत, मीन्स संडे का ब्लॉग बहुत इंपॉर्टेंट आने वाला है, तो गाइस प्लीज़ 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 देखना और थैंक यू सो मच इतना सपोर्ट करने के लिए। तो चलिए ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है गाइस, I know कि मैं थोड़ा लेट ब्लॉग स्टार्ट की हूँ, बट आप लोग देख लेना। आज का टॉपिक है मेरा, अगर हम GT as a graduate training join करते हैं एचसीएल में, तो क्या हमें वर्क मिलता है, क्या हम उससे रिलेटेड काम करते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये चीज़ गाइस सेम क्वेश्चन देखो आप एज अ सर्विस मतलब as a L one profile वगैरह भी हो गया आपका, फिर एज अ जो हम कहते हैं ना टेक भी आते हैं, टेक भी को क्या प्रोफाइल मिलती है, क्या रोल मिलता है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्टली आप वन थिंग समझो, एचसीएल क्या है, इसमें वर्क क्या होते हैं, किससे रिलेटेड है। फर्स्ट आपका ये डाउट क्लियर होगा, देन आप समझ पाओगे कि हमें किस पे वर्क करना है, हम जाएंगे तो हमें क्या प्रोफाइल मिलेगा। बहुत लोग को ना हेजिटेशन होती है, अगर मैं जाऊंगी मेरे से काम नहीं हो पाया, मैं नहीं कर पाई, तो उस केस में ना जो होने भी वाला है वो भी नेगेटिव में चेंज हो जाता है। तो पहले आपको पिलर समझना है कि पिलर क्या है, उसके बाद उसके अंदर जो मटेरियल लगेगा वो हम देन समझेंगे। तो पहले एचसीएल क्या है, एचसीएल में काम क्या होता है और यहाँ पे क्या बनती। पहले मैं अपनी डाउट बताऊँ, मैं जब फर्स्ट टाइम इंटरव्यू देने के लिए मैं आई थी, तो फिर मुझे ना, मैं मतलब एचसीएल का एचसीएल वन ट्वेंटी सिक्स बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी। तो बैक साइड से मैं जा रही थी, मतलब पीजी मेरी फ्रेंड रहती थी वहीं पे वन ट्वेंटी सिक्स में, तो बैक साइड से मैं जा रही थी, तो मुझे लगा मतलब बहुत काम हो रहे थे उसमें ना, मतलब आपको पता है कि यहाँ पे जितनी भी एम एन सीज कंपनी है सब में मिरर वाला है, मतलब सब में ग्लासेस लगे हैं। तो मुझे लग रहा था ना, अच्छा उसमें इतने सारे काम हो रहे थे, ऐसे बंदे बहुत सारे थे, मतलब आपको मैं बताऊँ थर्टीन फिफ्टीन फ्लोर तक है। तो उसमें काम मुझे लग रहा था ना, अरे यार एस में ना लैपटॉप बनते हैं। <laughs> ये मेरी ओपिनियन थी। तो मुझे लग रहा था कि एस में लैपटॉप बनते हैं, अच्छा मुझे भी ये काम करना पड़ेगा, अच्छा ऐसा मैं सोचती थी। जब मैं एंटर की तो उस टाइम समझो कोविड था, तो फिर मैं वर्क फ्रॉम होम की। जब मैं ऑफिस आई मुझे कुछ भी कल्चर पता नहीं था, कुछ भी नॉलेज नहीं थी। गाइज मैं आपको एक चीज़ अपना एक्सपीरियंस बताना चाहूँगी, कभी भी starting job work from home मत करना। अगर आपको जॉब मिल रही है, freshers हो बिल्कुल कॉलेज पास आउट या फिर ट्वेल्थ पास आउट जो भी हो, आप हमेशा एक्सपीरियंस लेना और हमेशा जॉब जाके ऑफिस करना। अगर आप एक साल का भी एक्सपीरियंस लेके जॉब करते हो ना, ऑफिस विजिट होके, आपको ना दुनिया क्या है आपको वो पता चलेगा। बट आप कहते हैं ना कि हमें कुछ नहीं पता, हमें नॉलेज नहीं, तो नॉलेज आपको वहीं से मिलेगी। और आज मैं यहाँ पे खड़ी हूँ ना सिर्फ और सिर्फ ये जॉब के वजह से, और जॉब ने मुझे बहुत कुछ सिखाया है। मैं भी पहले ऐसे डरी सी थी, सहमी सी थी, रोती थी, बोल नहीं पाती थी हर चीज़ में। बट आज ये जॉब, देखो I know कि जॉब में कैरियर बहुत आगे तक जाने में बहुत समय लगेगा, बट आप अगर जॉब करना चाहते हो, खुद को ग्रो करना चाहते हो, तो आप जाके डेफिनेटली जॉब करो और खुद को ग्रो करो, चेंज करो, देन आगे कुछ और करो। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम आते हैं अपने पॉइंट पे। फिर हम जब एस में एंटर किए, मेरी जब हमें जब पता चला कि एस में काम होते हैं I T, I T से ही रिलेटेड, नथिंग एल्स, कुछ भी अदर वर्क नहीं होता है। कोई भी आपको बाहर जाके ऐसा कोई काम नहीं कराएगा, हर चीज़ लैपटॉप पे होता है और बिल्कुल कहते हैं ना ऐसो आराम का है काम। थोड़ा प्रेशर होता है, देखो हर जगह प्रेशर है, हर जगह वर्कलोड है, थोड़ा प्रेशर होता है, बट आपको ईजिली काम कर सकते हो इंजॉयमेंट के साथ। वो डिपेंड करता है आप पे। तो जब आप एंटर हो, जब आप जॉब आप एज ए टेक भी हायर होते हो या फिर as a graduate training hire होते हो, आपकी जब ओवरऑल सारी प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है, फिर उसके बाद आप एंटर करके आपको प्रोजेक्ट मिलता है। एक प्रोजेक्ट असाइन होता है। एस में मल्टीपल प्रोजेक्ट हैं, करोड़ों लाखों पता नहीं अरबों प्रोजेक्ट हैं। तो वो प्रोजेक्ट जब इम्प्लीमेंट होते हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट आते रहते जाते रहते हैं, तो वो प्रोजेक्ट आपको मोस्टली सपोर्ट का मिलता है। हम क्या करते हैं ना, एंड यूज़र सपोर्ट करते हैं, बाहर के क्लाइंट को सपोर्ट करते हैं। तो बहुत लोग कहते हैं कि सर्विस डेस्क में ग्रोथ नहीं है, एल वन लेवल पे वगैरह वगैरह, बट वो गाइस डिपेंड करता है। ज़रूरी नहीं है कि आप ग्रेजुएट ट्रेनिंग जाओगे तो आपको सर्विस डेस्क मिलेगा, डिपेंड आपके क्वालिफिकेशन पे भी पड़ता है। बहुत लोग कहते हैं ना कि हम जाएंगे तो हमें ऐसा मिल जाएगा, वैसा नहीं। आपके अंदर कितनी हुनर है, आप कितना वर्क कर सकते हो और आपने किस चीज़ की डिग्री ली है, मैटर ये करता है। अगर आपके पास अच्छी डिग्री है, मीन्स अच्छी कि आपको आईटी से रिलेटेड है तो आपको आईटी से रिलेटेड वर्क मिलेगा, आपके पास नॉन टेक्निकल है तो नॉन टेक्निकल मिलेगा। यहाँ पे सारे प्रोजेक्ट अवेलेबल है, टेक्निकल नॉन टेक्निकल एवरी।
मेडिकल से भी रिलेटेड है, हर चीज़ है गाइस। तो आप ज्वाइन करो, बेझिझक जॉब करो और इन्जॉयमेंट लो। अब आप आता है कि हम हैंडल कैसे करेंगे, हमें तो बहुत कुछ भी नहीं आइडिया है, हम काम कैसे करेंगे, ऑफिस में कैसे हर चीज़ मैनेज होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जब आप विजिट, जब आप ज्वाइन करते हो ऑफिस, तो आपको एक ट्रेनिंग दिया जाता है। ट्रेनिंग नाम की चीज़ है जो आपको हर चीज़ बताया जाता है। वन मंथ का होता है, two months max max one week का भी होता है, टू वीक्स का भी होता है, बट सिक्स मंथ का नहीं होता है। तो वो वन वीक वन मंथ में आपको इतना प्रोसेस नॉलेज दे दिया जाता है ताकि आप आप इम्प्लीमेंट कर पाओ। और गाइज हमेशा ना जब भी आप जॉब प्रोफाइल में न्यू हो और जाओ एंटर करो प्रोजेक्ट के लिए, हमेशा अपने आप को मैच्योर फील कराओ, बच्चे वाली हरकतें नहीं, कॉलेज वाली हरकतें नहीं। तो हमेशा आप अच्छा फील करो, अच्छा मीन्स मैच्योर और एक समझदार इंसान के टाइप, ताकि आपको कभी प्रॉब्लम ना हो और आप इजीली प्रोसेस ग्रैब करो, जॉब करो, आगे फॉरवर्ड करो। आप वहाँ से स्विच भी कर सकते हो, डोमेन भी चेंज कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें हैं। जब आपको देखो, मैं सोच रही हूँ ना, जब तो मैं तो मतलब आगे मेरा कुछ और प्लान है, बट मैं उससे पहले अपनी एक्सपीरियंस इतना शेयर कर दूँ आप लोग के साथ, ताकि आप कभी भी लाइफ में मेरा वीडियोस उठा के देखो ना, आपको प्रॉब्लम ना हो। मैं आपको एक एक चीज़ शेयर करूँगी, हर चीज़, वो मैं धीरे धीरे ब्लॉग में बताऊँगी, क्योंकि मैं भूल जाती हूँ। आप लोग क्वेश्चन पूछ दो, वर्क इन्वायरमेंट कैसे है, हम कैसे अपने कलीग से, टीममेट से बात कर सकते हैं, क्या वो हमारे सच्चे होते हैं, तो नहीं, मैं सब चीज़ डिटेल में बताऊँगी। तो ये था वर्क से रिलेटेड। बाकी काम करोगे आपको नॉलेज हो जाएगा इस ग्रोथ हर चीज़ में है, डिपेंड करता है आप पे। तो ये था मेरा आज का ब्लॉग, बाकी ज़्यादा लेंथी नहीं करूँगी। तो गाइज़ वेट है आपको संडे का ब्लॉग का, बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं कोशिश करूँगी, उम्मीद भी करूँगी आप लोग से, वो मेरा ब्लॉग वायरल हो जाए और बहुत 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 प्यार दो आप लोग। Thank you, thank you so much guys. बस ऐसे सपोर्ट करते रहो और कुछ नहीं, लव यू ऑल। और लाइफ एक मिली है, एंजॉय करो, खुश रहो, किसी से गिले शिकवे नहीं। बट हाँ, लाइफ में ऐसे ऐसे कभी कभी क्या कहते हैं, ऐसे ऐसे लोग ऐसी ऐसी हरकतें कर देते हैं ना, वो चीज़ ना हमेशा लाइफ टाइम याद रह जाती है। हम सोचते हैं कि वो चीज़ हम रिवील नहीं करेंगे, या फिर वो चीज़ हम रिवील क्या रिवील नहीं, ये मैं कुछ और बोल दी, वो चीज़ हम नहीं सोचेंगे, बट फिर भी ना वो इंसान कहीं माइंड से नहीं निकलता है। तो आप अच्छा करो, और अगर आपके साथ कोई गलत कर रहा है तो हमेशा एक स्टेप बैक ले लो, मीन्स एक स्टेप पीछे हो जाओ, दूर। अगर वो वहाँ है ना, हम इससे एक हाथ की दूरी बना लेंगे ना, वो चीज़ें ऑटोमेटिक है, चेंज हो जाएगी। आप उसको नहीं चेंज कर सकते हो, बट आप खुद को कर सकते हो ना, because of you, your control in your hands, your mind. कहते हैं ना कि हमारा दिमाग कंट्रोल में नहीं है, हमारा दिमाग कंट्रोल में है गाइस। फील करो, फील। देखो एक मेडिटेशन बहुत बड़ी चीज़ है। मैं एक पेज है फॉलो करती हूँ इंस्टाग्राम में, तो वहाँ वो मेडिटेशन हर जगह, हर फील्ड, हर चीज़। तो मैं चलिए ये ब्लॉग लेंथी हो जाएगा, नेक्स्ट ब्लॉग बताते हैं। Bye, take care, good night guys.